बिग बॉस 18 को लेकर एक और अपडेट सामने आई बिग बॉस OTT का ये सेजन कुछ खास अच्छा नहीं गया लोगों को इस बार का शो कम पसंद आया वह यही वज़े है कि वो बिग बॉस 18 का बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं कुछे दिनों कुछ कंटिस्टेंट के बिग बॉस 18 में जाने की खबर आ रही थी कहा जा रहा था कि ये शो के कंफर्म कंटिस्टेंट होने वाले हैं इस लिस्ट में दीपिका ककर के पती सोईब इबराहीम का नाम भी सामिल था हलाकि शोईब ने इस सो में हिस्सा लेने से साफ इंकार कर दिया है इसके अलाव भी कुछ नामों पर दावा किया जा रहा था लेकिन अब उनके इंकार करने से ये साफ हो गया है कि मामला कुछ और है जी हाँ आपको बता दे बिग बॉस 18 इस वक्त सुर्खियों में बना हुआ है पिछले दिनों से इनके कनफर्म कंटेस्टिन की खबर आ रही थी कि लेकिन अब एक कंटेस्टिन ने खुद मना कर दिया है कि वो अब इस शो का हिस्सा नहीं बनेंगे हाँ वो कोई और नहीं बल्कि दीपिका ककर के हजबन सोईब इबराइम है दरसल सोईब इबराइम का एक ब्लॉक सामने आया उन्होंने खुद कहा कि बिग बॉस जैसे रियाल्टी शो के लिए नहीं बने है शोईब का कहना है कि सलमान खान के रियाल्टी शो के लिए अभी बहुत मासूम है वो इसलिए वो इस शो का हिस्सा नहीं बनेंगे जबकि इनकी वाइफ दीपिका ककर खुद बिग बॉस का हिस्सा बन चुकी है कुछ दिन पहले इनके पती की बिग बॉस एटीन में जाने की खबर सामने आ रही थी वही सोईब ने साफ मना कर दिया है बहले इस अपडेट पे आपका क्या है कहना हमें कमेंड्स कर बताएं इसी तरह की और अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें पर टॉप सीरियल्स ऑन सेट्स तो पर्सनल इंटर्व्यूस और फन सेग्मेंट्स विद अक्टर्स सब्सक्राइब तो टेली बाइट्स राइवे